तो दोस्तों हमारे पास the much awaited smartphone Redmi ten Prime आ चुका है और हमेशा की तरह ninety one mobiles आपके लिए सबसे पहले इसकी Unboxing लेकर आया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। आप देख रहे हैं ninety one mobiles और मैं हूं शिवम। तो दोस्तों ये है स्मार्टफोन का बॉक्स और यहाँ पर सामने की तरफ Redmi ten Prime लिखा है। बैक साइड पर कुछ स्पेसिफिकेशंस एंड ऑल दी गई है और यहाँ पर इसका प्राइस जो है वो मिटाकर कंपनी ने हमें दिया है। खैर बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। वन टू एंड थ्री। दोस्तों यहाँ पर बॉक्स अनबॉक्स हो गया है। सबसे ऊपर की तरफ यहाँ पर एक एनवलप दिया गया है, यहाँ पर लिखा है पावर्ड बाय Redmi और इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर सबसे ऊपर हमें मिलती है एक सिम इजेक्टर टूल जो कि देखने में कुछ ऐसी है दोस्तों। इसको साइड रखते हैं, देखते हैं बाकी क्या कुछ है यहाँ पर। सबसे ऊपर यहाँ पर मिलती है Redmi ten Prime की quick start guide cum warranty card और इसी के अंदर एक केस दिया गया है, इसको भी अनरैप करते हैं। तो दोस्तों ये जो केस है ये कुछ देखने में ऐसा है, ट्रांसपेरेंट है, सॉफ्ट केस है, टी पी यू केस जिसको आप कहते हैं, और फ्लेक्सिबल काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि इसकी फिट कैसी होगी स्मार्टफोन पर वो भी हम चेक करेंगे। इसके अलावा बॉक्स में यहाँ पर ये एक स्मार्टफोन भी दिया ही गया है जो कि Redmi ten Prime है, रैप्ड है। इसको साइड रखते हैं, बाकी बॉक्स कंटेंट पर नज़र डालते हैं। यहाँ पर बॉक्स में इसके अलावा एक charging and U S B cable है, जो चार्जर है, इसको सबसे पहले देखते हैं। तो ये जो ये पावर एडेप्टर है अठारह वॉट का, देखने में कुछ ऐसा है। इसके अलावा यहाँ पर जो यू एस बी केबल है दोस्तों, ये है U S B to type C cable. तो ये सब कुछ यहाँ पर बॉक्स में दिया गया है। टोटल बॉक्स कंटेंट पर एक बार नज़र डाल लीजिए। इसके बाद हम स्मार्टफोन पर आते हैं। तो दोस्तों ये है स्मार्टफोन। हालांकि एक बात तो क्लियर हो जाती है कि इस पर फिंगरप्रिंट्स एंड स्मजेस काफ़ी इजीली आ जाएंगे। खैर सबसे पहले इसके स्टिकर को मैं यहाँ पर रिमूव कर देता हूँ। तो दोस्तों स्टिकर हटाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टिकर के निशान भी इजीली इस पर आ गए हैं। अब सबसे पहले स्मार्टफोन पर जो हमने इसका जो केस है उसको लगाकर देखते हैं, देखते हैं कैसे फिट यहाँ पर केस देता है। यहाँ पर केस को मैंने स्मार्टफोन पर लगा दिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल एज टू एज फिट जो है यहाँ पर केस आ गया है। और मैं रिकमेंड करूंगा आप इसको केस के साथ ही स्मार्टफोन को यूज़ करें, बेटर ग्रिप हो जाती है और फिंगरप्रिंट्स वगैरह से भी आपको बचा देगा। तो केस is good. अभी केस को हटाते हैं और स्मार्टफोन पर आते हैं। तो दोस्तों आ, सबसे पहले अगर इसके डिज़ाइन की बात हम करें, यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की बात करें, पॉलीकार्बोनेट की बैक जो है वो दी गई है विद ग्लॉसी फिनिश और जो स्मार्टफोन का साइड फ्रेम है यहाँ पर मैट फिनिश के साथ दिया गया है, आ, लेकिन जो एजेस हैं यहाँ पर कर्व्ड एजेस इस स्मार्टफोन की इस पर दी गई हैं।
इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें लुक की तो लुक तो इसका मुझे मतलब अच्छा लग रहा है। और साइड फ्रेम्स की बात करें तो राइट साइड पर यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर कीज़ हैं और एक पावर ऑन ऑफ की दी गई है जिसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी लगा है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम स्मार्टफोन के यहाँ पर बॉटम की बात करें तो बॉटम पर आपको एक स्पीकर ट्रे मिल जाती है। इसके अलावा टाइप सी पोर्ट है और माइक्रोफोन है। लेफ्ट साइड पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक सिम ट्रे दी गई है और सिम ट्रे को जल्दी से इजेक्ट करके हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो सिम ट्रे है ये है एक ट्रिपल सिम स्लॉट, दो नैनो सिम और एक माइक्रो एस डी कार्ड आप इसमें लगा पाएंगे। वापस इसको लगाते हैं। और फ़ोन के टॉप की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको three point five M M का एक जैक मिल जाता है, एक और स्पीकर ट्रे मिल जाती है। डुअल स्पीकर स्मार्टफोन में दोस्तों दिए गए हैं, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स हैं। इसके अलावा एक I R sensor है जिसकी मदद से आप स्मार्टफोन को अपने टीवी के रिमोट की तरह इस्तेमाल कर पाएंगे और एक सेकेंडरी माइक्रोफोन भी यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा बैक साइड पर क्वाड कैम सेटअप दिया गया है, कैमरा मॉड्यूल दिया गया है और यहाँ पर नीचे की तरफ रेडमी की जो है वो ब्रांडिंग दी गई है दोस्तों। तो ये है स्मार्टफोन का डिज़ाइन। अब चलते हैं स्मार्टफोन के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने स्मार्टफोन को सेटअप कर दिया है और सबसे पहले हम इसके डिस्प्ले की बात करेंगे। डिस्प्ले आप देख सकते हैं स्मार्टफोन की सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की ये डिस्प्ले है। I P S L C D panel है, full H D plus display है और नाइन्टी हर्ट्ज़ का इसका रिफ्रेश रेट है। और अगर मैं टच सैम्पलिंग रेट की बात करूं तो टच सैम्पलिंग रेट जो है वो वन एटी हर्ट्ज़ का है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर बेजल्स वगैरह की बात करें तो बेजल जो हैं वो काफ़ी थिन दिए गए हैं, ऑलमोस्ट बेजललेस एक्सपीरियंस है। जो इसकी चिन है वो भी काफ़ी थिन है। यहाँ पर सेंटर में पंच होल मिल जाता है आपको और उसके ऊपर ईयरपीस स्पीकर दिया गया है। फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको MediaTek Helio G eighty eight processor दिया गया है। इसके अलावा इसमें एंड्रॉइड इलेवन मिलता है जो कि चलता है M I U I twelve point five point one के स्किन पर। स्टोरेज के लिए मेरे पास जो वेरिएंट है इसमें six G B RAM plus one twenty eight G B of internal storage दी गई है दोस्तों। और बाकी स्पेक्स की अगर मैं बात करूँ स्मार्टफोन की तो यहाँ पर जो बैटरी मिलती है आपको वो छः हज़ार एम एच की है और उसको आप एटीन what के चार्जर से चार्ज कर पाएंगे। इसके अलावा ये जो स्मार्टफोन है दोस्तों ये नौ वॉट की वायर्ड रिवर्स चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। सिक्योरिटी वगैरह के लिए स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दिया हुआ है जिसको अभी हम टेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फिंगरप्रिंट सेंसर को देख लीजिए। ओके, यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो अच्छे से काम कर रहा है। फेस अनलॉक की अगर हम बात करें यहाँ पर दोस्तों तो आप देख सकते हैं फेस अनलॉक जो है वो भी इजीली स्मार्टफोन को यहाँ पर अनलॉक करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है।
एट लास्ट स्मार्टफोन के कैमरास की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको क्वाड कैम सेटअप मिल जाता है जिसमें पचास मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है। इसके अलावा आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है, दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है और दो मेगापिक्सल का ही यहाँ पर आपको डेप्थ लेंस मिल जाता है। फ्रंट पर आप देखेंगे तो आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा सेंटर में पंच होल पर दिया गया है। कैमरा you आई की बात करें तो कुछ ऐसा है कैमरा you आई, यहाँ पर आपको प्रो मोड मिल जाता है, वीडियो मोड मिल जाता है जिसमें आप maximum video one zero eight zero P with thirty F P S बना सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, इसके अलावा नॉर्मल फोटो मोड तो है ही, पोर्ट्रेट मोड है और मोर में night mode, fifty megapixel mode, short video mode, panorama mode, slow motion mode और टाइम लैप्स और एडिट मोड आपको मिल जाते हैं। बात करें कैमरा रिजल्ट की तो ये कुछ कैमरा सैंपल्स हैं जो कि मैंने इस स्मार्टफोन से क्लिक किए हैं। आप देख सकते हैं रियर साइड से ऐसा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। और अगर हम बात करें सेल्फी की तो सेल्फी से कुछ ऐसा रिजल्ट ये स्मार्टफोन निकाल करके देता है। बाकी इसका इन डेप्थ कैमरा कंपैरिजन हम आपके लिए बहुत जल्द लेकर के आएंगे। तो दोस्तों ये है Redmi ten Prime की फर्स्ट लुक और फर्स्ट इंप्रेशंस एंड unboxing. और फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे सिर्फ एक ही चीज़ यहाँ पर जो खली है स्मार्टफोन की वो है कि इस पर फिंगरप्रिंट्स वगैरह इजीली आ जाते हैं और अभी भी आए हुए हैं, आप देख ही सकते हैं। बाकी आपको कैसा लगा ये स्मार्टफोन कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।